नमस्ते और ओम शांति, आप सब श्रोताओं को आपको स्वागत है आपके ही चैनल पर। Seek the soul the truth lies within आत्मा ही सत्य है और आत्मा को पहचानने से परमात्मा की पहचान मिलती है। तो आगे इस वरदान में परमपिता परमात्मा कहते क्या हैं, उसमें जाने से पहले जो श्रोता फ़र्स्ट टाइम आए हैं यहाँ पर, वो जाकर के पूरी प्लेलिस्ट में अलग अलग चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे कि आपका डाइट प्लान हो गया, आपके डिप्रेशन के वीडियोस हो गए, वहाँ पर रिलेशनशिप के बारे में भी वहाँ पर कहा गया है। साथ ही साथ योगा आसन चेयर पे बैठ करके एक्सरसाइज कैसे करनी है, सारी चीज़ें वहाँ मेंशन करी हैं। आप वहाँ जा करके सब कुछ देख सकते हैं और औरों के साथ भी शेयर करना ना भूलिएगा। तो लिंक पे क्लिक करिएगा और अब जाके देखते हैं परमपिता परमात्मा आज के दो सौ तैंतीसवें दिन के वरदान में कहते क्या हैं। आज के दो सौ तैंतीसवें दिन के वरदान में कहते क्या हैं? तो बाबा कहते हैं, एक सेकंड के दृढ़ संकल्प से, एक सेकंड के दृढ़ संकल्प से स्वयं का व विश्व का परिवर्तन करने वाले, खुद का पहले करना, फिर जाकर के विश्व का परिवर्तन करने वाले रूहानी जादूगर भव। तो स्पिरिचुअल मैजिशियन। विस्तार में चलें, जैसे जादूगर थोड़े समय में बहुत विचित्र खेल दिखाते हैं, वैसे आप रूहानी जादूगर अपनी रूहानियत की शक्ति से सारे विश्व को परिवर्तन में लाने वाले हो। रूहानियत की शक्ति से उनके पास में जादूगर की शक्ति होती है, कुछ भी चाहो वो बना सकते हैं, कुछ भी चाहो वो दिखा सकते हैं। तो परमात्मा कहते हैं आपकी कौन सी रूहानियत की शक्ति से, स्पिरिचुअल शक्ति से। कंगाल को डबल ताजधारी बनाने वाले हो। कोई गलत अवगुण इस्तेमाल कर रहा है, गलत कर्म कर रहा है व्यक्ति और फंसते जा रहा है और भारीपन हो रहा है और ही और ज़्यादा उसके जीवन में दुख बढ़ते जा रहा है, चाहे धन का दुख हो, चाहे तन का दुख हो, चाहे संबंधों का दुख हो, और आप जाकर के स्पिरिचुअलिटी रूहानियत के द्वारा उसको सही दिशा दिखा दें, कारण बता दें कि अब गुणों को इस्तेमाल करना शुरू करो, शक्तियों को इस्तेमाल करना शुरू करो, परमात्मा से शक्ति लो, मेडिटेशन सीखो, तो उसके जीवन में परिवर्तन जो आता है वो है आपको रूहानी जादूगर बना देता है। तो परमपिता परमात्मा कहते हैं स्वयं को बदलने के लिए सिर्फ एक सेकंड का दृढ़ संकल्प धारण करते हो कि मैं आत्मा हूं। सबसे पहला लेसन स्पिरिचुअलिटी का, आध्यात्म की आत्मा का ज्ञान, अध्ययन करना आत्म के बारे में, आत्मा के बारे में, इसको कहते हैं आध्यात्म। तो सबसे पहले क्या है, मैं आत्मा हूं, मैं ये शरीर नहीं हूं। और विश्व को बदलने के लिए स्वयं को विश्व के आधार मूर्त, उद्धार मूर्त समझकर विश्व परिवर्तन के कार्य में सदा तत्पर रहते हो।
आत्मा समझ करके, अगर जिस्म समझ के करेंगे तो मेरे को चाहिए मेरे लिए, ये भी मेरे लिए हो जाए, वो मेरे लिए हो जाए। कुछ कार्य करते हैं, कर्म करते हैं अच्छा तो उसमें मेरा नाम आना चाहिए, लोग मेरी वाह वाह करें। लेकिन जब आप स्पिरिचुअलिटी आध्यात्म में आते हो तो जब अपने आप को आत्मा समझते हो, मुझे तो कुछ चाहिए नहीं है। आत्मा को क्या चाहिए? आत्मा ना भूख लगती है, ना प्यास लगती है, ना कुछ। शरीर को भूख लगती है, प्यास लगती है, जब आत्मा शरीर में होती है। तो दो रोटी, कपड़ा, मकान, बस काफ़ी, और सब कुछ परमात्मा की सेवा में लगा देना। तो हमें कुछ चाहिए ही नहीं। तो वो आत्माएँ जाकर के इस प्रकार की सेवा कर पाती हैं, विश्व का परिवर्तन कर पाती हैं। लेकिन जिसको चाहिए चाहिए चाहिए, मुझे ये चाहिए, वो चाहिए, मेरे लिए हो जाए सब कुछ, तो वो अपने ही बारे में सोचेगा और का क्या करेगा वो। तो परमात्मा कहते हैं विश्व परिवर्तन के कार्य में सदा तत्पर रहते हो, इसलिए सबसे बड़े रूहानी जादूगर आप हो। इसका मज़ा ही अलग है, इसमें खुशी ही अलग है। जब हम अपने बारे में केवल सोचते हैं तो जब कोई प्रॉब्लम आती है तो वो और भारी लगती है, क्योंकि दुआएं नहीं होती औरों की हमारे साथ में। और जब हम औरों के बारे में सोचते हैं, अपने बारे में कम सोचते हैं, दो रोटी कपड़ा मकान से ही हम खुश हैं, सुखी हैं। जब हम औरों का करते हैं, औरों का जीवन बदलने की सोचते हैं, तो दुआएं आती हैं। जो हमारे पास भी कुछ दुख की सिचुएशन आती है, वैसे होती तो नहीं दुख की सिचुएशन, लेकिन कर्मों का हिसाब किताब कहें उसको, पुराने जन्मों के कर्मों का हिसाब किताब जब आता है तो उस समय औरों की दुआएं हमें लिफ्ट देती हैं। तो आध्यात्म का ये फ़ायदा है कि आप कभी अकेले महसूस नहीं करते। परमात्मा तो है आपके साथ में सदा, उनकी दुआएं तो सबसे ऊंची दुआएं हैं, लेकिन और आत्माओं की दुआएं भी आपको लिफ्ट करती हैं। और अगर अगर आप सेल्फिश होकर के अपने लिए सिर्फ काम करते हो और उस समय आपके पास में कोई मुश्किलें आए, उस समय लोगों की दुआएं बहुत कम होती हैं। सच्ची दुआएं बहुत कम होती हैं, परमात्मा की तो होती नहीं है। तो परमात्मा कहते हैं इसलिए दृढ़ संकल्प करो, अपने आप को परिवर्तन करना है, दुनियावी तरीके से नहीं, मुझे रूहानी तरीके से चलना है, तब जाकर के मेरे जीवन में सुख, शांति, खुशी, आनंद, प्रेम, शक्ति आएगी। सब परमात्मा की दी हुई, बाबा की दी हुई, बाबा मतलब पिता। और साथ ही साथ हम औरों की सेवा कर करके उनकी दुआएं भी कमाते चलें। तो आज का ये श्रीवर्धन, अगर आपके पास में कोई कमेंट हो ज़रूर उस कमेंट को लिखिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। और साथ ही साथ अगर आपको लगे कि ये शेयर करना चाहिए औरों के साथ में, तो ज़रूर शेयर करिएगा इसको। ओम शांति।